स्वागत है आप सभी का, आपके साथ मैं हूं प्रिया सिन्हा। dhami cabinet की बैठक संपन्न हुई है, इसको लेकर क्या कुछ अहम बातें सामने आई हैं, इसकी जानकारी दे रहे सुबोध उनियाल।
नाशक।
आज मंत्रिमंडल की बैठक में तकरीबन ग्यारह प्रस्तावों पर चर्चा हुई, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण प्रस्ताव काफी समय से कोविड उन्नीस की परिस्थितियों को देखते हुए सारे शिक्षण संस्थान बंद थे, तो सरकार ने निर्णय लिया है कि एक अगस्त से छठी कक्षा से लेकर बारहवीं कक्षा का संचालन को प्रारंभ कर दिया जाए। दूसरा निर्णय माननीय मंत्रिमंडल के द्वारा कौसानी क्षेत्र को, जो कि पर्यटन की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है और देश विदेश के लाखों सैलानी कौसानी उनका आना जाना होता है, लेकिन कौसानी का स्वरूप एक ग्राम पंचायत का स्वरूप होने के कारण अवस्थापना सुविधाओं पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं हो पाता, तो मंत्रिमंडल ने कौसानी को नगर पंचायत बनाने का निर्णय लिया, जिसमें जिसमें तमाम मानकों में छूट दी गई है, जनसंख्या के मानक में भी और क्षेत्रफल के मानक में भी। कौसानी अब इस राज्य में नगर पंचायत के रूप में स्थापित की जाएगी। तीसरा जो निर्णय, पंतनगर में जो प्रस्तावित हमारा ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बन रहा है, उस एयरपोर्ट की जमीन का चयन हो चुका था, थोड़ा बहुत उसमें जिसमें एक कमेटी बनी भी है, लेकिन उस पर छह महीने के अंदर डी पी आर प्रस्तुत हो ताकि इस एयरपोर्ट के निर्माण के सपने को साकार किया जा सके। उसके लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को कंसल्टेंट नियुक्त करने का निर्णय आज माननीय केंद्रीय मंडल ने लिया, जिसमें जिसको छह महीने छह महीने के अंदर विस्तृत जो डी पी आर है, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, छह महीने के अंदर सरकार को उपलब्ध करानी होगी। इस शर्त के साथ सरकार ने ये इनको कंसल्टेंट बनाने का निर्णय लिया।
क्योंकि अनिवार्यता होती है छह महीने में विधानसभा का सत्र बुलाने की, जिसकी तिथि पाँच सितंबर को पूरी हो रही है, उसको देखते हुए इस चौथी विधानसभा का द्वितीय सत्र इस वर्ष का तेईस अगस्त से सत्ताईस अगस्त तक करने का निर्णय मंत्रिमंडल के द्वारा लिया गया।
dehradun में भाई
dehradun सत्ताईस अगस्त।
तेईस से सत्ताईस
एक जो पूर्व में निर्णय हुआ था, जो साढ़े सात किलो राशन राज्य खाद्यान्न योजना के अंदर दिया जाता था, जिसमें पाँच किलो गेहूं और ढाई किलो चावल था, जिसको पूर्व में तीन महीने के लिए दस किलो गेहूं और दस किलो चावल करने का जो निर्णय था, वो निर्णय चूंकि मुख्यमंत्री जी के द्वारा विचलन के माध्यम से किया गया था, उस निर्णय को आज मंत्रिमंडल ने अनुमोदित करने का काम किया। एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय, उदयमान छात्र जो हैं, जो आर्थिक परेशानियों के कारण यू पी एस सी की परीक्षाएं, uttarakhand पब्लिक सर्विस कमीशन की परीक्षाएं, एन डी ए, सी डी एस और ओ टी एस की परीक्षाओं में, खासकर यू पी एस सी और uttarakhand पब्लिक सर्विस कमीशन की परीक्षाओं में प्रिलिमिनरी जब क्वालिफाई कर जाते हैं तो मेन एग्जाम के लिए उनके पास आर्थिक संकट के कारण एक एक्सपोजर नहीं मिल पाता। तो सरकार ने निर्णय लिया है कि जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा आयोजित उन परीक्षाओं में जिनमें प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन का प्रोविजन है, तो प्रीलिम्स पास करने वाले हर बच्चे को पचास हजार रुपया मेन एग्जाम की तैयारी के लिए सरकार देगी। इसके अलावा uttarakhand लोक सेवा आयोग की uttarakhand लोक सेवा आयोग की प्रिलिमिनरी एग्जाम को पास करने वाले बच्चों में भी पचास हजार रुपया दिया जाएगा, लेकिन उसके लिए सीमित संख्या सौ रखी गई है। जो ये जो जो रोस्टर है आरक्षण का, वो भी इस पर लागू होगा। सौ बच्चों को सरकार मुख्य परीक्षा के लिए तैयारियों के लिए पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद करेगी।
ये कि, किस तरह से मानक उन्नयन के क्या जो टॉपर होंगे उनको दिया जाएगा ये?
इसका मैकेनिज्म बनाया जा रहा है, लेकिन सौ बच्चों को ये निर्णय लिया है कि uttarakhand, क्योंकि uttarakhand पी एस सी का स्थानीय बच्चे ही रहते हैं, लेकिन चूंकि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम में एक बड़े एक्सपोजर के साथ, क्योंकि ये देखा गया है कि हमारा बच्चा यूनियन पब्लिक सर्विस के एग्जाम में बहुत ज़्यादा निकल नहीं पाता प्रिलिमिनरी क्वालिफाई करने के बावजूद, तो उसको प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के बाद मेन एग्जाम के लिए आर्थिक तौर पर मदद करने के लिए पचास हजार रुपए हर बच्चे को,
हर बच्चे।
यूपीएस आपका यूपीएससी में, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में हर बच्चे को प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के बाद पचास हजार रुपया आर्थिक सहायता और उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में सीमित संख्या में सौ बच्चों को ये पचास हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी। इसके अलावा जो एनडीए, सीडीएस और ओटीए में पूर्व में भी प्राविधान था पैसा मतलब आर्थिक मदद का, लेकिन उसमें एक विचित्र बात यह थी कि जब बच्चा इसमें क्वालिफाई कर जाता था, जब उसका फाइनली सिलेक्शन हो जाता था, उसके बाद उसको पचास हजार रुपये दिया जाता था। इसमें थोड़ा बदलाव किया गया। रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद इंटरव्यू से पहले एक व्यापक स्तर पर उसको एक्सपोजर मिल सके, इसके लिए पचास हजार रुपए की मदद अब in between interview and written exam के रिजल्ट के बाद जो इंटरव्यू का समय होगा उसके दौरान उसको दी जाएगी, जो पूर्व में फाइनल सिलेक्शन के बाद दी जाती थी। उसका कोई औचित्य भी नहीं था, फाइनल सिलेक्शन के बाद उसका उसको सैलरी मिल जाया करती है।
प्री के बाद वो एग्जाम फाइनल नहीं देता है, तब प्री क्वालिफाई कर लेता है, फाइनल नहीं देता है, मतलब एस एस बी में जाता नहीं है।
हाँ जी जी देखिए, ऐसे मेरे भाई निगेटिव मत सोचो।
प्री क्वालिफाई
जिस बच्चे ने प्री क्वालिफाई किया है वो कोशिश करेगा कि वो मेन क्वालिफाई करे। प्री क्वालिफाई करने का कोई फैशन नहीं है कि उसके बेस पर उसको कहीं जॉब मिल जाए।
हंड्रेड परसेंट ये भी ये भी सभी बच्चों को दिया जाएगा,
हमारे साथ बहुत सारे लड़के थे जिन्होंने।
ये तो सबको मिलता है।
ओ टी I C D वाला।
नेक्स्ट।